हेलो दोस्तों, मैं हूं कुणाल। दोस्तों, एप्पल ने फाइनली iOS 17.1 रिलीज़ कर दिया है। आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं इस अपडेट में क्या कुछ चेंज होता है और क्या कुछ बग फिक्सेस हुए हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए जो iOS 17.1 है ये किन किन डिवाइसों के लिए रिलीज़ किया गया है, तो मैं आपको बता दूं कि इस अपडेट को रिलीज़ किया गया है आईफोन एसई सेकंड जनरेशन के ऊपर वाले डिवाइस यानी थर्ड जनरेशन और आईफोन XR के ऊपर वाले device up to iPhone 15 pro max तक के लिए रिलीज़ कर दिया गया है। इस अपडेट के रिलीज़ होने के बाद जो सबसे पहला चेंज आपको दिखता है वो मैं आपको बता दूं कि अगर आप सेटिंग में जाते हैं, सेटिंग में जाने के बाद अगर आप जाएंगे अबाउट में, जनरल में अबाउट में, अब आपको यहाँ पे मॉडम फर्मवेयर जो है ये आपको चेंज मिलेगा। पहला चेंज ये हो गया कि मॉडम फर्मवेयर चेंज है। इसके वजह से अगर आपको कोई नेटवर्क से रिलेटेड कोई इशू फेस हो रहा होगा तो वो कहीं ना कहीं सॉल्व हो चुका होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.12.0.2 है, 02 है, और ये जो था ये अभी का है, और इससे पहले जो मॉडर्न फर्मवेयर था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मॉडर्न फर्मवेयर उस वक्त आपका जो था वो था 1.00.03। ये जो मॉडर्न फर्मवेयर था तो इसमें कुछ चेंज हुआ है। तो चेंज होने का मतलब है कि अगर नेटवर्क रिलेटेड कोई इशू है तो वो लगभग लगभग फिक्स हो चुके होंगे। दूसरे चेंज की बात की जाए तो वो हुआ है म्यूज़िक में। अगर आप म्यूज़िक में जाते हैं और किसी भी सॉन्ग को अगर आप मान लीजिए प्ले करते हैं, अब आपको एक फेवरेट का ऑप्शन मिलता है। इसको आप जैसे ही टैप कर लीजिएगा तो ये सॉन्ग आपका फेवरेट लिस्ट में चला जाएगा। सॉन्ग भी फेवरेट कर सकते हैं, प्लस प्लेलिस्ट को भी फेवरेट किया जा सकता है। जैसे मैंने इसको प्लेलिस्ट को फेवरेट किया है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ऑप्शन है यहाँ पे अब आपको मिलता है फेवरेट करने का। जैसे मैंने फेवरेट किया था तो इसको मैं टैप कर दूँ तो ये फेवरेट से हट जाएगा। यहाँ पे जो स्टार है ये हट गया। और इसको अगर फेवरेट करना चाहें तो यहाँ पे हम इसको ऐसे फेवरेट पे कर सकते हैं। फेवरेट कर लीजिएगा तो जब आपका प्लेलिस्ट होगा उसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करिए यहाँ पे, और यहाँ आप देख सकते हो ऑल प्लेलिस्ट फेवरेटेड। जैसे आप फेवरेटेड कर दीजिएगा तो जो भी फेवरेट रहेंगे वो प्लेलिस्ट सिर्फ नजर आएंगे। ऑल पे रहेगा तो आपका ऑल भी है तो वो भी आपको दिखेगा। तो एक छोटा सा चेंज हुआ है। बात की जाए और क्या चेंज है तो उसमें हम उसके लिए हमको सेटिंग में जाना होगा। और सेटिंग में जाने के बाद अगर आप एयर ड्रॉप में जाइएगा, आपको जैसा कि पता है कि एयर ड्रॉप का जो फीचर है ये काफ़ी यूज़ किया जाता है एप्पल मतलब इकोसिस्टम में। लेकिन अगर मान लीजिए आपके कि, किसी दूसरे पर्सन के पास भी फ़ोन है और आपके पास भी है, आप कुछ शेयर कर रहे हैं लंबे फाइल्स को, तो हो सकता है कभी कभी ज़रूरत से ज़्यादा टाइम लगता है। तो क्या होता है, इंसान होता है चलो थोड़ी देर बात करते हैं। लेकिन फाइनली एप्पल ने एक नया चीज़ रिलीज़ किया है। वो क्या है, अगर मान लीजिए आपके पास दो फ़ोन है, आप दो फ़ोन को कनेक्ट कर लिए हैं और ट्रांसफ़र हो रहा है, और आपने ये ऑप्शन को ऑन कर लिया है यूज़ सेलुलर डेटा दोनों फ़ोन में, तो अब अगर मान लीजिए वो पर्सन आपसे दूर चला भी जाता है तो भी आपका फाइल जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके लिए ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि आप नज़दीक नज़दीक ही हो। ये था आपका एयर ड्रॉप का। और दोस्तों और चेंज की बात की जाए तो वो स्क्रीन टाइम में चेंज हुआ है। जो स्क्रीन टाइम था, पहले क्या होता था, स्क्रीन टाइम जो था वो लगभग लगभग गलत टाइप से दिखाता था, लेकिन अब काफ़ी हद तक इस चीज़ को एक्यूरेट किया गया है। तो ये कुछ अच्छी बात है कि कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट की गई है। और बात की जाए क्या कुछ बदला है, तो अगर मान लीजिए पहले क्या होता था, जब आप बैटरी में चेक करिएगा तो पहले होता था कि कभी-कभी मान लीजिए आप 80% का लिमिट लगा दिया, जैसे आपको पता है कि iPhone 15 के जो भी डिवाइस है उसमें एक नया ऑप्शन आया है चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन में, जिसमें आप 80% लिमिट का भी ऑप्शन है कि अब आपका डिवाइस सिर्फ 80% तक चार्ज होता है। तो पहले क्या होता था कि मान लीजिए आप चार्ज में लगाए हैं तो किसी किसी के साथ ये प्रॉब्लम हुआ था कि चार्ज में लगाने के बाद और 80% वाले ऑप्शन ऑन करने के बाद भी डिवाइस जो होता था वो ज़्यादा चार्ज हो जाता था, 81, 82, 83, 90, 90 तक चला जाता था। इस चीज़ को फिक्स किया गया है। अब ये डिवाइस अगर आप इस पर 80% का लिमिट लगा देते हैं और चार्ज में लगाते हैं तो अब आपका डिवाइस सिर्फ 80% तक ही चार्ज होगा, उससे ऊपर चार्ज नहीं होगा। ये चीज़ को भी फिक्स किया गया है। और इम्प्रूवमेंट की बात की जाए कि जो सफारी ऐप था वो काफ़ी ज़्यादा आपका जो बैटरी था वो यूज़ कर रहा था, तो इस चीज़ को भी फिक्स किया गया। अब आप देख सकते हैं सफारी को मैं टैप करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए 27 मिनट मैंने इसको यूज़ किया है और यहाँ पे बैटरी का जो मतलब स्टेट है इसमें आप देख सकते हैं 2% का मतलब बैटरी इसने यूज़ किया है। तो ये चीज़ भी फिक्स हुआ है सफारी को लेकर, क्योंकि सफारी बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम कर रहा था, इस चीज़ को भी फिक्स किया गया है। और बात की जाए चेंज की, तो यहाँ पे एक चेंज और दिखता है। अगर आप चाहते हैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी और लोकेशन सर्विस में, तो अब आप देखिएगा यहाँ पे आप चाहते हैं जब सिस्टम सर्विस में और यहाँ पे नीचे में अब सिग्निफिकेंट लोकेशन है, इस चीज़ को अब थोड़ा सा इम्प्रूव किया गया है ताकि आपका ऑप्टिमाइज रहे ऐप्स के साथ। तो ये एक अच्छा चीज़ है जो फाइनली सब कुछ सही कर दिया गया है। तो अब बात करते हैं बग फिक्सेस की। बग फिक्स में आप देख सकते हैं पहले एक बग था जिसमें मान लीजिए आप स्वाइप डाउन करते थे तो यहाँ पे क्या होता था, थोड़ा सा लैग होता था, और ये चीज़ मैंने भी फेस किया था लैग वाला। अक्सर क्या होता था जब इसको स्वाइप डाउन करते थे तो ऑलरेडी ठीक है अभी अच्छे से वर्क कर रहा है, लेकिन कभी-कभी हल्का सा लैग टाइप का होता था जो कि काफ़ी अजीब लगता था लैग दिख-, दिखने में। लेकिन अब इन्होंने इस चीज़ को भी फिक्स कर दिया है। तो अब आपका जो ये जो है स्वाइप डाउन करने पे अब ये लैग नहीं करता है, अब बिल्कुल स्मूथ है और कहीं भी ऐसा कोई दिक्कत नहीं होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई लैग वैग नहीं है, बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। अब बात की जाए परफॉर्मेंस में तो गीक बेंच में चेंज दिखा है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर गीक बेंच की बात की जाए तो मैंने जब रन किया था गीक बेंच, उस समय जो स्कोर था वो था 2582 सिंगल कोर के लिए और मल्टी कोर के लिए था 6476, जो कि अब चेंज हुआ है। और ये जो है हल्का सा इम्प्रूव किया गया, ज़्यादा नहीं कहूँगा, हल्का सा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2626 और 6641, तो ये थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आपको दिखता है। तो ये इसमें चेंज आपको पता चल रहा है।
तो एक बग था जो कि मुझे काफ़ी मतलब फेस मैंने किया था इस चीज़ को। जैसे मान लीजिए अगर आप कुछ लिखते थे, जैसे अगर मान लीजिए कुछ लिख रहे थे, तो उसमें क्या होता था, आपको लैग महसूस होता था। ये चीज़ मुझे अक्सर फील हुआ था कि यहाँ पे लैग हो जाता था। अगर मान लीजिए मैं कुछ लिख रहा हूँ, जैसे कि नाम लिखते हैं, तो अक्सर यहाँ पे लैग फेस होता था। बट इस चीज़ को एप्पल ने फिक्स किया है। अब ये टाइपिंग में ऐसा कोई लैग अब अब, अब ऐसा फील नहीं होता है। तो लैग फिक्स तो हो चुका है, तो ये भी एक इशू था जो कि फिक्स कर दिया गया है। बैटरी परफॉर्मेंस की बात की जाए, बैटरी डाउन पहले ज़्यादा होता था, अब काफ़ी हद तक कंट्रोल है। पहले जो बैटरी का जो ये जो पॉइंट है सब नंबर 80 से 79 जल्दी हो जाता था, लेकिन अब ये थोड़ा सा कंट्रोल में है। अब बैटरी डाउन कम हो रहा है एज़ कंपेयर टू पहले के मुकाबले। हीटिंग की बात की जाए तो हीटिंग का ऐसा कोई इशू मुझे फेस नहीं हुआ था पहले भी, और अभी भी हीटिंग का ऐसा कोई इशू नहीं है। चार्जिंग के वक्त में हल्का फुल्का हीट करता है, बट ऐसा ज़्यादा नहीं है कि वो डेंजर हो या फिर ज़्यादा बैटरी को नुकसान दे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हीटिंग के मामले में भी बिल्कुल सही है। iOS 17.1 में जो भी बग फिक्सेस किए गए हैं वो काफ़ी ज़रूरी था। नए नए फीचर्स हल्के फुल्के ऐड किए गए हैं, ये भी ठीक है, बट जो बग फिक्सेस हुए हैं ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यही था वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों मेरे वीडियो को SHARE जरूर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।